हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। नो योर फूड चैनल पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे आलू के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आलू के बारे में बेहद ज़रूरी जानकारी। तो वीडियो को पूरा देखें एवं लाइक और शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आलू सबसे आम और महत्वपूर्ण भोजन स्रोतों में से एक है। सोलहवीं सदी में स्पेन, पुर्तगाल, यूरोप तथा सत्रहवीं सदी में भारत एवं उन्नीसवीं सदी में अन्य देशों में आलू का प्रवेश पुर्तगालियों तथा अंग्रेजों द्वारा हुआ। लेकिन क्या आप इसके फ़ायदे के बारे में जानते हैं? वैसे आमतौर पर लोगों का मानना है कि आलू खाने से वज़न बढ़ता है, लेकिन ये सच नहीं है। यह आपके बनाने पर निर्भर करता है कि आप इसे बनाते कैसे हैं। मुख्यतः आलू चार प्रकार के होते हैं: रसेट आलू, लाल आलू, सफ़ेद आलू, पीले आलू और बैंगनी आलू। आलू में इतने पौष्टिक तत्व और गुण हैं कि इसका कई रूप में उपयोग किया जाता है, इसलिए चलिए विस्तार से इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि आलू में विटामिन और मिनरल्स कौन-कौन से होते हैं। एक सौ ग्राम के आलू में कैलोरी 77, प्रोटीन 2.05 ग्राम, पानी 79.2 ग्राम, कार्बोहाइड्रेट 17.5 ग्राम, लिपिड वसा 0.09 gram, dietary fibre 2.1 gram, sugar 0.82 gram, starch 15.3 gram, calcium 12 milligram, iron 0.81 milligram, magnesium 23 milligram, phosphorus 57 milligram, potassium 425 milligram, sodium 6 milligram, zinc 0.3 milligram, copper 0.11 milligram, manganese 0.153 milligram, selenium 0.4 microgram, vitamin C 19.7 milligram, thiamine 0.081 milligram, riboflavin 0.032 milligram, niacin 1.06 milligram, pantothenic acid 0.295 milligram, vitamin B six 0.298 milligram, folate 15 microgram, choline 12.1 milligram, B ten 0.2 milligram, vitamin A 2 milligram, vitamin E 0.01 milligram, vitamin K 2.0 microgram, saturated fatty acid 0.025 gram, mono unsaturated fatty acid 0.002 gram, poly unsaturated fatty acid 0.042 gram होता है। आइए अब जानते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। आलू कोलेस्ट्रॉल फ्री होता है। आलू विटामिन बी और सी के अलावा ल्यूटिन और ज़ेक्सैंथिन जैसे कैरोटेनॉइड से भी समृद्ध होता है, जो हृदय को स्वस्थ रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आलू पोटेशियम और फाइबर से समृद्ध होता है, जो रक्तचाप को नियंत्रित करने का काम करता है। आलू में हड्डियों के लिए सबसे ज़रूरी पोषक तत्व कैल्शियम भी पाया जाता है। हड्डियों के विकास और मजबूती के लिए कैल्शियम अहम भूमिका निभाता है। इसके अलावा आलू में मौजूद मैग्नीशियम की मात्रा हड्डियों के संरचनात्मक विकास में मदद कर सकता है।
आलू को विटामिन सी का अहम स्रोत माना गया है। विटामिन सी का उपयोग कैंसर थेरेपी के लिए किया जा सकता है। आलू में फ्लेवोनाइड्स, एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन ए जैसे जेक्सैंथिन और कैरोटीन मौजूद होते हैं, जो कई प्रकार के कैंसर से बचा सकते हैं। साथ ही आलू में क्वेरसेटिन नामक एक कंपाउंड मौजूद होता है, जो एंटी कैंसर और एंटी ट्यूमर होता है। आलू फाइबर, कार्बोहाइड्रेट तथा विटामिन बी थ्री से समृद्ध होता है, जो पेट से जुड़ी समस्याओं पर प्रभावी रूप से काम करता है। आलू एक स्टार्च युक्त कार्बोहाइड्रेट भी है, जो आसानी से पच जाता है और तुरंत एनर्जी देता है। आलू पोटेशियम का अच्छा स्रोत है, जिसकी मदद से पथरी को रोका जा सकता है। इसके अलावा आलू में मौजूद फाइबर भी किडनी स्टोन को बाहर निकालने में मदद कर सकता है। स्कर्वी मसूड़ों से संबंधित समस्या जो शरीर में विटामिन सी की कमी के कारण होती है, आलू विटामिन सी से समृद्ध होता है, जो शरीर में स्कर्वी जैसे रोग से बचाने में मददगार साबित हो सकता है। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। अब आगे चलते हैं। आलू में जिंक, टैनिन, फ्लेवोनाइड और अल्कालाइड सहित कई ऐसे कंपाउंड मौजूद होते हैं जो दस्त और डायरिया से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। आलू सोडियम और पोटेशियम से भी भरपूर होता है, जो प्रभावी इलेक्ट्रोलाइट है, जो डायरिया के दौरान शरीर में तरल को नियंत्रित करने का काम कर सकते हैं। आलू और आलू का छिलका दोनों एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों से समृद्ध होता है, जो सूजन को कम करने का काम कर सकता है। आलू में अल्फा लिपोइड नामक एसिड मौजूद होता है, जो मस्तिष्क के विकास में योगदान दे सकता है। लिपोइक अल्जाइमर से पीड़ित मरीज में याददाश्त को बढ़ाने का काम कर सकता है। आलू विटामिन सी एवं फाइबर से समृद्ध होता है। वहीं विटामिन सी को एक कारगर इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में जाना जाता है। विटामिन सी एक प्रभावी एंटीऑक्सीडेंट है तथा फाइबर रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने में अहम भूमिका निभा सकता है। आलू में विटामिन सी, फाइबर तथा एंटी ओबेसिटी गुण मौजूद होते हैं, जो मोटापे की समस्या कम करते हैं। वजन नियंत्रित करने के लिए आलू को बनाने के तरीके पर निर्भर करता है। वजन नियंत्रित रखने के लिए आलू को स्टीम, बेक्ड या उबाल कर खाना अच्छा विकल्प हो सकता है। वहीं अगर आप आलू चिप्स, बर्गर, समोसा या फ्रेंच फ्राइज का सेवन करते हैं तो इससे वजन बढ़ने का जोखिम हो सकता है। आलू खाने से नींद को बढ़ावा मिलता है क्योंकि आलू विटामिन सी से समृद्ध होता है। विटामिन सी न्यूरोट्रांसमीटर यानी ब्रेन केमिकल का उत्पादन करता है, जिससे मस्तिष्क की कार्यप्रणाली में सुधार होता है और अच्छी नींद आती है। आलू फाइबर और कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होता है। फाइबर व कार्बोहाइड्रेट का सेवन महिलाओं में माहवारी जैसे दर्द से तथा अन्य प्रकार के जोखिम को कुछ हद तक कम कर सकता है। आलू में विटामिन सी झुर्रियाँ, काले धब्बे, सनबर्न, सूखी त्वचा, मृत कोशिकाओं को हटाने, डार्क सर्कल और सूजी आँखें तथा कोलेजन को बढ़ाकर चमकती त्वचा के लिए भी फायदेमंद होता है। बालों को प्राकृतिक तौर पर हेल्दी बनाए रखने के लिए विटामिन सी मददगार हो सकता है। साथ ही बालों के विकास में भी बढ़ावा मिलने में कारगर है। ऐसे में आलू के रस बालों के लिए गुणकारी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आलू के इतने फायदे जानने के बाद शायद आप आलू को अपने दैनिक जीवन में जरूर शामिल करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा नो योर फूड चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि नो योर फूड चैनल पर आपको हेल्थ संबंधी महत्वपूर्ण वीडियो मिलेंगे। धन्यवाद।